हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। तो जैसे कि bgmi में आ गया है ए वन रॉयल पास और इसमें आपको नए मिशन देखने को मिल रहे होंगे week1 के। तो अगर आप सोच रहे होंगे कि ए वन रॉयल पास के साथ यहाँ पर मिशन में भी कुछ चेंजेस हुए हैं, तो ऐसा नहीं है। यहाँ पर आपको सेम मिशन देखने को मिलेंगे, बल्कि यहाँ पर एक्स्ट्रा RP points कलेक्ट करने के लिए आपको मिशंस का एक टैब मिल जाएगा सीजन चैलेंज नाम से। तो उसमें आपको जो भी मिशन दिखेंगे वो सिंपल से सिंपल बहुत आसान मिशन है। तो अगर आपका कोई पर्टिकुलर मिशन कंप्लीट नहीं हो रहा है या फिर उसे समझने में कोई दिक्कत आ रही है, तो आपको यही बताऊंगा मैं इस वीडियो में कि आपको मिशन में जो लैंग्वेज दी गई है उसे ही समझना है कि इसमें आपको क्या करने के लिए कहा जा रहा है। तो जैसे यहाँ पर पहले week के मिशंस में एक मिशन दिख रहा होगा, travel more than 3000 metres while operating a specific vehicle Mirado in classic mode. तो इसके लिए आपको कौन से मोड में कौन सा मैप लगाना है ये समझ में नहीं आ रहा है, तो मैं बता देता हूँ। सबसे पहले आपको जाना है लॉबी में, वहाँ पे मैप सेलेक्ट करने वाले ऑप्शन पे जाना है, जिसमें आपको दो मोड दिखेंगे, रैंक्ड और अनरैंक्ड। तो सबसे पहले तो यही क्वेश्चन आता है कि कौन से मोड में आपको मैच खेलना है। तो जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है इन classic मोड, तो इसका मतलब है आपको ध्यान रखना है कि आप सिर्फ classic मोड में ही मैच लगाओ, वरना ये वाला मिशन कंप्लीट नहीं होगा। जिसका मतलब है आप रैंक्ड और अनरैंक्ड दोनों में ही मैचेस खेल सकते हो। अब यहाँ पे बात आती है कि आपको कौन सा मैप लगाना है। तो मैप के लिए आपको सबसे पहले देखना है कि मिशन में कोई मैप का नाम तो नहीं लिखा हुआ, क्योंकि यहाँ पर ही मिशन में बता दिया जाएगा कि आपको कौन से मैप में कंप्लीट करना है। अगर नहीं बताया जा रहा है तो आप कोई सा भी मैप लगा सकते हो classic मोड के अंदर, चाहे वो एरेंगल, मिरामार, सैनोक, विकेंडी या कोई सा भी मैप हो। बट यहाँ पे कंडीशन ये आती है कि आप classic मोड के अंदर आने वाला ही एक मैप लगाओ, और इसके साथ आप सोलो, डुओ और स्क्वाड में भी ये मिशन पूरा कर सकते हो। अब जैसे कि मैंने मैच स्टार्ट किया है एरेंगल वाला मैप लगा के, अब यहाँ पर आपको ऐसी जगह लैंड होना है जहाँ पर ईजिली कोई भी व्हीकल मिल जाए, या फिर अगर आपको mirado दिखती है तो आप mirado के आसपास ही लैंड हो, क्योंकि मिशन में व्हीकल स्पेसिफाई की गई है mirado। अब जैसे मुझे यहाँ पर mirado नहीं मिली तो मुझे यहाँ पर थोड़ी सी लूट करने के बाद बग्गी मिल गई है, तो इसे ही लेके चलते हैं और mirado ढूंढते हैं। अब जैसे मुझे यहाँ पर मिल्टा पावर के पास एक mirado मिल गई है। अब फिर से आपको मिशन की लैंग्वेज समझनी है, वहाँ लिखा हुआ है mirado open top, जिसका मतलब है mirado की रूफ ऊपर से खुली हुई होनी चाहिए। और जैसे कि मुझे यहाँ ओपन वाली mirado मिल गई है, बट अगर आपको क्लोज वाली mirado मिले तो आप उससे भी ये मिशन पूरा कर सकते हो, क्योंकि ये जो mirado है ये कन्वर्ट हो सकती है। ये जो यहाँ आपको राइट साइड में एक कार का बटन दिख रहा होगा उससे, और फिर आप इसे ओपन और क्लोज दोनों mirado बना सकते हो। तो एक और क्वेश्चन आता है यहाँ पर कि आपको व्हीकल ड्राइव करनी है या फिर अगर आप पैसेंजर सीट में बैठ जाओ तो भी आपका मिशन पूरा हो जाएगा। तो हाँ, क्योंकि मिशन में ही लिखा हुआ है travel more than 3000 metres, जिसका मतलब यहाँ पर ये स्पेसिफाई नहीं किया गया है कि आपको ड्राइव करनी है, बल्कि यहाँ पर अगर आप को ड्राइवर सीट पे भी बैठोगे तो भी आपका मिशन पूरा हो जाएगा।
और अब हम मिशन में जाके देख लेते हैं। ये जो मेरा मिशन है यहाँ पर कलेक्टेड लिखा हुआ आ रहा है, जिसका मतलब मेरा ये मिशन ऐसे कंप्लीट हो गया है। और ऐसे आपका मिशन भी कंप्लीट हो जाएगा बिल्कुल ईजिली। और अगर ये इन्फो आपको हेल्पफुल लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में bgmi के नए अपडेट और tipsandtricks के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।
Finding my way back to love.